हलो फ्रेंज वेलकम बेक टू माई चैनल फ्रेंज एक छोटा सा ही वीडियो शेयर करी हूं आज मैं और वीडियो की शिरुआत करी हूं बहुत ही कुपसूरत एक्जोरा के फ्लावर्स के साथ देखे काफी कुपसूरत से फ्लावर्स आये हैं और साथ में देखिए मौनिंग जोकी अभी बंद होने को में तो यह मार्निंगि गिलोरी से प्लांट अ keep में सीन, कि वि McMahon में पता जान से इंग सीन, को पाणिपने, जिया लगा होगा जर पकर कि अदिए हो ज्मिन सीन ने नंवे से वह एक लगा में पाट ह। पहले सी लगए हुए एक प्लैंट उसाथ यह औरेंज कलर में तो चलिए फ्रेंज चलते अपने टॉपिक पे तो आज मैं साइप्रस वाइन के सीड कलेक्ट कर रही थी तो यही मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं यह मेरा साइप्रस वाइन का प्लांट जो कि खुद से अप मेरे गार्डन में जर्मिनेट हो गया था मेरे प प्लांट से देखिए मेरे पास कितने देरो सीड बनने वाले हैं तो कुछ इस तरीके से इसके फ्लावर लगते हैं यह इनकी कलिया है और यहां पर रैड कलर के फ्लावर आते हैं बहुत खुबसूरत मैं यहां पर अलग से एक चोटा सा वीडियो लगा दूँगी तो आप देखिएगा इसके फ्लावर जिन फ्रेंज को नहीं पता तो देखिए कुछ ही दिन के बाद फिर उनमें इस तरह से अगर छोड़ देते हैं हम तो यह पाच्छे दिन के बाद इस तरह से ड्राय हो जा एं और यह जर्मीरेट भी काफी असानी से हो जाते हैं कुछ यहां पर गिरे हुए हैं देखिए प्लांट से भाइब इखिए उपके साथ के मुझे तरीब कन किस तरीके से इसके से एक बात कर सकते हैं और किस तरीके से इसका germination होता है और काफी कुपसूरत flowers लगते हैं इसमें तो ये इस तरीके से आप भी collect कर सकते हैं अगर आपके पास भी इसके plant है तो नहीं है तो आप इसके seed कहीं से लाके और germination भी कर सकते हैं तो ओके फ्रेंज ये चुटा सा वीडियो अगर आपको helpful लगा होगा तो वीडियो को like करके और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe कर लेजिए और यहां पर मैं सारे ही इसके seed हटा लोंगी अब क्योंकि seed की वज़े से इसमें flowering आप देख सकते हैं काफी कम हो गई है तो मैं इसके सारे seed अभी हटा के और इसे मुझे wine को कहीं ऐसी जगे पर set करना है ताकि अच्छे से फैल सके यहां पर यह अच्छे से फैल नहीं पा रही है वही वहीं पर हो जा रही है तो इसलिए मैं इसे कहीं और पर set करूंगे तो आपके साथ जरूर शीर करूंगे और सारे seed कलेक्ट करने के बाद मैं फिर से आपको दिखाती हूँ देखे कितने सारे seed بن गए हैं तो काफी सारी seed मैंने यहां पर अलग से ले लिये हैं इन seeds को मैं अब एक दिन धूब दिखाऊंगी और उसके बाद फिर किसी polybag में डालके रख दूँगी और मैं चाहूं तो अभी इन में से plant भी germinate कर सकती हूँ और कुछ मैं germinate करूँगी और कुछ रख दूँगी ताकि मैं बाद में कभी किसी कारण से plant खराब हो जाता है तो हमें seed जरूर collect कर लेने चाहिए ताकि हम उनका फिर से propagation कर सके ओकी फ्रेंस उमीड है वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा ओके फ्रेंस बाई हैपी गार्टनिंग